अब आइए हम बात करते हैं 12 राशियों के बारे में कि आज की 12 राशियां क्या कहती हैं। किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, किसको प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा, किसको कोर्ट कचहरी से लाभ होगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन चिकित्सा के क्षेत्र में जाएगा, कौन अभियंता बनेगा, किसकी फिल्में हिट होने वाली है, कौन खेल के क्षेत्र में आज बड़ा चमत्कार करने वाला है। तो ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। किस रंग के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अप्रत्याशित रूप से लाभ मिलेगा, सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है। आइए शुरुआत करते हैं mesh rashi से। जो mesh rashi के जातक हैं उनके लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा है। आपको सकारात्मक सोचने की जरूरत है। जो भी कार्य करेंगे उसमें सकारात्मक परिणाम आते हुए नजर आ रहे हैं। आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा। किसी भी बात पर आप किसी को हाँ में हाँ और न में न न मिलाएं। विरोध करना भी सीखिए, ना कहना भी सीखिए। किसी गलत तरीके से धन कमाने से बचें। घर, मकान, दुकान खरीदने का पूरा आपका जो सपना है पूर्ण होगा। घर में किसी अतिथि का आगमन होने की प्रबल संभावना बन रही है। आज आपका पूरा कार्य अच्छा होगा। धन धन खर्च हो सकता है। कुछ इस तरह के कंस्ट्रक्टिव कार्य करेंगे जिसमें धन खर्च हो सकता है। शुभ और मांगलिक कार्यों में धन खर्च होने की संभावना बन रही है। आपको ध्यान रखना है कि आय से ज़्यादा व्यय नहीं करना है। अपनी इनकम और उसमें व्यय का ध्यान रखना, उसमें सामंजस्य स्थापित करना आपके लिए बेहतर होगा। पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी। यदि आप फिल्म बनाना चाहते हैं तो आपकी फिल्में हिट हो सकती हैं। जो राजनीति के क्षेत्र में उनको राजनीतिक सफलता मिलेगी, माता पिता का सुख मिलेगा। पारिवारिक स्थिति शानदार होगी। सावधानी क्या बरतनी है। आपका समय बहुत कीमती चल रहा है, तो समय का कैसे सदुपयोग करें उस पर आपको ध्यान रखना है। समय का सदुपयोग करना आपके लिए बेहतर होगा। उपाय क्या करना है आपको, क्या करना है कि बंदरों को केला खिलाइए या चना गुड़ खिलाइए। और गर्मी का मौसम चल रहा है तो आप क्या करें कि अपने घर के सामने या किसी पात्र में जल रख दें, कुछ खाना वगैरह रख दें जो जानवर वगैरह आके खा सके, तो बहुत ही अच्छा रहेगा। शुभ अंक है 8, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है 8। हरे कृष्ण। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, कौन सा तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, सारी बातें हम आपको बताएंगे।
आज का महामंत्र भी बताएंगे कि महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। 12 राशियों के भी बारे में विस्तार से बताएंगे। कौन विदेश जाएगा, किसके शिक्षा दीक्षा विदेश में होगी, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन सेना में जाएगा, किसको व्यापार से धन लाभ होगा, किसकी राजनीतिक स्थिति अच्छी होगी, कौन किताब लिखेगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, कौन फिल्म बनाएगा, ये सारी बातें बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग का प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है और उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा और दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 7 june 2024, दिन है शुक्रवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के बाईस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के सत्रह मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा वृष राशि में, मृगशिरा नक्षत्र है, शुक्ल पक्ष है, शूल योग है और आज का जो शुभ मुहूर्त है वह ग्यारह बज के बावन मिनट से लेकर बारह बज के सैंतालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है प्रातः दस बज के पैंतीस मिनट से लेकर बारह बज के बीस मिनट दोपहर तक रहेगा। पश्चिम दिशा का दिशा शूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है वृष राशि में। वृष राशि में चंद्रमा उच्च का मानते हैं, तो आज जिनका वृष राशि है उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा। आप अपनी जो प्लानिंग है, योजना है, उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अपनी पूरी ऊर्जा का सदुपयोग करिए, आज आपको बड़ी सफलता मिलेगी, मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और आप जो भी प्लान करेंगे उसमें इच्छित सफलता मिलने का योग बन रहा है। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि राहु काल में कोई काम नहीं करना है, नहीं तो काम होते होते रह जाएगा। शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य आपके लिए लाभप्रद होगा, तो कोई भी काम करे तो शुभ मुहूर्त में करिए, वो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होगा। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि कि दिशाशूल में यात्रा नहीं करनी है। अगर दिशाशूल में आप यात्रा करना ही चाहते हैं और आपका यात्रा पूरे निर्धारित है तो आप क्या करें कि एक दिन पूर्व शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें, आपका यात्रा आनंददायक हो जाएगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र के। आज का महामंत्र है श्रीम ह्रीम क्लीम ऐं कमलवासिन्यै स्वाहा। यह जो महामंत्र है जगत के अधिष्ठात्री देवी माता लक्ष्मी जी का है। माता लक्ष्मी जी का यह मंत्र अगर आप नियमित जप करते हैं कमलगट्टे के माले से, श्वेत रंग का वस्त्र धारण करके, तो निश्चित रूप से आपकी माली हालत अच्छी होगी, उत्तरोत्तर आपका विकास होगा, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी, आपके परिवार पर माता लक्ष्मी जी की कृपा बरसेगी। तो आप कम से कम एक माला, तीन माला नियमित इस मंत्र का अगर जप करते हैं तो आपके लिए फायदेमंद होगा।